नमस्ते बच्चों, कक्षा सात विषय गणित और प्रश्नावली अपनी चल रही है ग्यारह पॉइंट चार। तो इसके दो भाग हैं, वो अपने पहले कर चुके हैं, सात तक के क्वेश्चन पहले कर चुके हैं, आठवें क्वेश्चन से आगे के क्वेश्चन अब अपने देखने हैं। तो आठवां क्वेश्चन देखो कि चार सेंटीमीटर त्रिज्या वाली कोई पाइप है, उस वर्त है वो पाइप, उसके वर्त के चारों ओर लिपटी हुई है, उसकी त्रिज्या कितनी है, चार सेंटीमीटर है। फिर क्या किया जाता है, उसी रस्सी को क्या किया जाता है, उसी रस्सी से वर्ग बनाया जाता है और उसकी भुजा भी कितनी है, चार सेंटीमीटर। अब आपसे पूछ रहे हैं कि फिर वो रस्सी शेष कितनी रह जाएगी, तो शेष कितनी इसके चारों तरफ है, तो क्या मतलब किससे चारों तरफ शब्द आते ही आपको परिधि परिमाप शब्द दिमाग में आ जाना चाहिए। तो अपने क्या करेंगे, चार मीटर त्रिज्या सेंटीमीटर त्रिज्या के लिए पहले क्या ज्ञात करेंगे, वर्त की परिधि ज्ञात करेंगे और उसी चार त्रिज्या के लिए ही वर्ग का परिमाप ज्ञात करेंगे। वर्ग का परिमाप होता है चार गुना भुजा, भुजा भी चार है तो वर्ग का परिमाप आ गया सोलह, और इधर से इसको हल करोगे तो चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह और सत्रह, सात से भाग दोगे तो सात दूनी चौदह और यहाँ पे आपके पास बचेगा तीन छत्तीस, सात पाँच पैंतीस पॉइंट सात एकम सात, ये कुछ आएगा। तो पच्चीस पॉइंट चौदह में से आप सोलह को घटा दोगे तो इतनी रस्सी आपके पास क्या बच जाएगी, शेष बच जाएगी। मतलब चारों तरफ शब्द आते ही आपने क्या ज्ञात करना है, परिमाप परिधि ज्ञात करनी है। सभी सूत्र आपको याद होंगे तो ही आप क्वेश्चन हल कर सकते हो। नौवां क्वेश्चन देखो कि पार्क का क्षेत्रफल ज्ञात करना है कि ये आयत है, पूरा आयताकार जो भाग है ये क्या है, पार्क है। तो पार्क का क्षेत्रफल यानी कि आयत का क्षेत्रफल और आयत का क्षेत्रफल लंबाई गुणा चौड़ाई कितना हो गया, पचास मीटर। कितना हो गया, पचास मीटर। फिर पूछ रहा है फूलों की क्यारी का क्षेत्रफल, ये जो वृत्त है दो मीटर त्रिज्या वाला ये क्या है, फूलों की क्यारी है और वृत्त का क्षेत्रफल यानी कि पाई आर स्क्वायर, बाईस बटा में सात गुना दो गुना दो, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, अठासी बटा में सात, सात एकम सात, अठारह, सात दूनी चौदह, चार चालीस, सात पाँच पैंतीस, पाँच पचास और ये कुछ बारह पॉइंट सतावन कुछ आ जाएगा। इसके बाद कह रहे हैं क्यारी को छोड़कर शेष भाग का क्षेत्रफल, टोटल भाग है पचास, क्यारी का जो आया उसमें से उसको घटा देंगे तो शेष भाग का क्षेत्रफल अपने पास आ जाएगा। कि आपको सभी सूत्र याद होंगे ना, आयत का, वर्ग का, वृत्त का, त्रिज्या का, परिमाप का, त्रिभुज का, चतुर्भुज का, तो सारे क्वेश्चन आसानी से हल हो जाएंगे। तो मैंने आपको क्वेश्चनों के साथ साथ सूत्र जो पहले प्रश्नावली शुरू होने से पहले बताए हैं, कॉपी में नोट करके उनको याद कर लेना। अब आपसे इसमें पूछ रहा है छायांकित भाग का क्षेत्रफल। <clears throat> छायांकित भाग का क्षेत्रफल तो ये पूरा क्या है, चतुर्भुज है, तो चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात करें पूरे का, तो वो क्या होता है, आधार गुना ऊंचाई, अठारह गुना दस, आधार गुना ऊंचाई अठारह गुना दस कितना आ गया, एक सौ अस्सी सेंटीमीटर स्क्वायर, तो अपने पास आ गया पूरा क्षेत्रफल चतुर्भुज का। छायांकित भाग का निकालना है तो इन दो त्रिभुज का निकाल के उसमें से इन दोनों का जोड़ करके इस पूरे में से घटा दें तो ये वाला बच जाएगा। तो पहले त्रिभुज ए एफ़ सी का ए एफ़ ई का निकाल लें तो एक बटा में दो आधार गुना ऊंचाई, दो पाँच दस, पाँच छिका तीस सेंटीमीटर स्क्वायर। फिर इसका निकालें त्रिभुज ई बी सी का, एक बटा में दो, आठ गुना दस, दो पाँच है दस, आठ पाँच है चालीस सेंटीमीटर स्क्वायर। चालीस और तीस का क्या करना है, ऐड करना है, तो कितना हो गया सत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर। अब इन दोनों को पूरे में से निकालना है तो 180 में से 70 गए तो आपके पास बच गया 110 सेंटीमीटर स्क्वायर। छायांकित भाग का क्षेत्रफल बच गया 110 सेंटीमीटर स्क्वायर। इसी तरह सेम ये है, पहले आप क्या करोगे, पी क्यू आर एस का निकालोगे तो 20 गुना 20 कितना आ गया आपके पास, 400 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये तो आ गया पूरा बाहर का। अब आपको क्या करना है, इन तीनों त्रिभुज का निकाल के उसमें से क्या करना है, घटाव कर देना है। इस त्रिभुज का निकालेंगे तो त्रिभुज टी एस यू एक बटा में दो, दस गुना दस, दो पाँच है दस, कितना पचास सेंटीमीटर स्क्वायर। इस त्रिभुज का त्रिभुज यू आर क्यू का एक बटा में दो, दस गुना बीस, दो से काटा पांच, कितना आ गया सौ सेंटीमीटर स्क्वायर। इस त्रिभुज का भी यही आएगा, ये दस है ये बीस है, दस और बीस था ना, सौ ही आएगा। इन सभी का ऐड कर ले, सौ सौ, दो सौ, ढाई सौ और चार सौ में से ढाई सौ जाएंगे तो ये छायांकित भाग का क्षेत्रफल आ जाएगा। सेम ये चीज है, इस पूरे का क्षेत्रफल ज्ञात करना है ए बी सी डी का, ठीक है। अब अपने ए त्रिभुज ए बी सी का देखें, ए बी सी का क्या होता है, एक बटा में दो आधार गुना ऊंचाई, त्रिभुज ए बी सी, ठीक है। ये पूरी भुजा ए सी कितनी दे रखी है, बाईस, पूरी भुजा तो बाईस है, यानी कि आधार तो कितना है, बाईस है। ऊंचाई ये लंब है, नब्बे डिग्री का कोण बन रहा है ना, तो ये बी एम, बी एम की लंबाई कितनी दे रखी है, तीन दे रखी है, तो कितना हो गया ग्यारह, ग्यारह तीन तैतीस सेंटीमीटर स्क्वायर। ये ऊपर वाले का, नीचे वाले का त्रिभुज ए डी सी का एक बटा में दो, आधार तो दोनों का क्या है, बाईस ही है, यही आधार इसका है, यही आधार इसका है, और इसकी ऊंचाई भी कितनी है, तीन है। तो देखो दो से काटेंगे तो ये कितना हो गया ग्यारह, ग्यारह तिया ये भी कितना है तैतीस सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इन दोनों का फिर पूरे का ज्ञात करना है, इस त्रिभुज और इस त्रिभुज का क्या कर दें, ऐड कर दें, तैतीस प्लस तैतीस कितना हो जाएगा छियासठ सेंटीमीटर स्क्वायर। आपकी ये प्रश्नावली पूरी हुई। फिर एक बार फिर रिपीट कर रही हूँ कि आपको सभी सूत्र कि आयत का परिमाप क्षेत्रफल, वर्ग का परिमाप क्षेत्रफल, त्रिभुज का परिमाप क्षेत्रफल, चतुर्भुज का परिमाप क्षेत्रफल, वर्ग का परिमाप क्षेत्रफल, वृत्त का परिधि क्षेत्रफल, सभी के सूत्र याद होंगे तो इस प्रश्नावली में कुछ भी नहीं है। तो आपकी ये ग्यारहवीं प्रश्नावली पूरी हुई। धन्यवाद।